नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। लगातार 21 वनडे मुकाबले जीतना हवा है क्या? बिल्कुल आसान नहीं है, पर विश्व क्रिकेट में पुरुष टीम ने यह कारनामा करके दिखाया है और उसी रास्ते पर चलते हुए महिला टीम ने भी यह कारनामा कर दिखाया। दिलचस्प बात यह है कि महिला और पुरुष दोनों ही ऑस्ट्रेलिया की टीम ने यह कारनामा किया है। Meg Lanning की कप्तान वाली ऑस्ट्रेलिया की टीम ने एक विश्व रिकॉर्ड अपने नाम किया है। लगातार 21 मैचों में जीत दर्ज कर ऑस्ट्रेलियाई टीम ने लगातार सबसे ज्यादा मैचों में जीत के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। इस टीम ने वो कारनामा कर दिखाया जो 17 साल पहले यानी साल 2003 में Ricky Ponting की ऑस्ट्रेलियाई टीम ने किया था। ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने यह मुकाम New Zealand को ब्रिस्बेन में खेले गए तीसरे वनडे मुकाबले में हराकर किया है। ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैचों की वनडे सीरीज को अपने नाम कर लिया। ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम के लिए जीत का सिलसिला तीन साल पहले ही यानी साल 2017 में शुरू हुआ था, जो अब भी लगातार जारी है। ऑस्ट्रेलिया ने इस दौरान England, Pakistan, West Indies, Sri Lanka और New Zealand को हराया है। इसी दौरान ऑस्ट्रेलिया की टीम ने कई मैचों में एकतरफा जीत भी दर्ज की। New Zealand की टीम को वनडे सीरीज के आखिरी मैच में करारी हार का सामना करना पड़ा। ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 325 रनों का पहाड़नुमा लक्ष्य खड़ा कर दिया। जवाब में New Zealand की टीम 27 ओवर में सिर्फ तिरानवे रनों पर ही सिमट गई। आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया ने इससे पहले साल 2018 में लगातार 20 मैचों में जीत दर्ज की थी। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम यानी बेलिंडा क्लार्क की कप्तानी वाली टीम ने 17 मैचों में लगातार जीत अपने नाम की थी। इसके बाद साल 1999 में ऑस्ट्रेलिया को लगातार 16 मैचों में भी जीत मिली थी, जबकि भारत की महिला टीम ने भी लगातार 16 मैचों में जीत का रिकॉर्ड अपने नाम किया था। Ricky Ponting की कप्तानी वाली ऑस्ट्रेलिया की मेंस टीम को लगातार 21 मैचों में जीत मिली है। ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। अब ये रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम तोड़ सकती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि Meg Lanning की कप्तानी वाली ऑस्ट्रेलियाई टीम को मात्र एक जीत की अदद जरूरत है। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।